BJP सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री कठेरिया को दो साल की सजा बिजली सप्लाई कंपनी के अधिकारी के साथ मारपीट का मामला। आगरा पूर्व केंद्रीय मंत्री और इटावा से BJP सांसद राम शंकर कठेरिया को शनिवार को आगरा की अदालत 12 साल पुराने एक मामले में दोषी पाया। उन्हें दो साल जेल की सजा सुनाई गई। मामला आगरा में बिजली सप्लाई कंपनी के अधिकारी के साथ मारपीट करने का है। जानकारी के अनुसार आगरा के थाना हरीपर्वत में टोरेंट पावर के सुरक्षा निरीक्षक समेधी लाल ने रिपोर्ट दर्ज कराई थी। उन्होंने आरोप लगाया गया था कि 16 नवंबर 2011 की दोपहर स्थानीय सांसद रामशंकर कठेरिया के साथ आए समर्थकों ने टोरेंट अधिकारी भावेश रसिक लाल शाह के ऑफिस में घुसकर उनके साथ मारपीट शुरू कर दी। इसमें उन्हें काफी चोटें आई। उनकी शिकायत पर सांसद रामशंकर कठेरिया और उनके अज्ञात समर्थकों के खिलाफ केस दर्ज हुआ। मामले में गवाही और की प्रक्रिया पूरी होने के बाद रामशंकर कठेरिया को दोषी पाते हुए अदालत ने आईपीसी की धारा माइनस एक सौ सैंतालीस में दो साल और धारा माइनस तीन सौ तेईस में एक साल की जेल और पचास हजार रुपये के जुर्माने की सजा सुनाई। इसके बाद उन्हें कस्टडी में ले लिया गया। हालांकि सजा सुनाए जाने के बाद सांसद को अपील दाखिल किए जाने तक अंतरिम जमानत दे दी। बाद में कोर्ट परिसर में मीडिया से बातचीत करते हुए सांसद कठेरिया ने कहा कि शमशाबाद रोड की एक गरीब महिला के ज्यादा बिल की शिकायत को लेकर वे टोरेंट कंपनी के ऑफिस गए थे। उस समय शायद बीएसपी शनिवार दोपहर बाद विशेष मैजिस्ट्रेट की सरकार थी और राजनीति के चलते उन एमपी एमएलए ने फैसला सुनाया। सांसद पर कई मुकदमे लिखे गए थे। बहस राहुल की सदस्यता तत्काल बहाल हो। अधीर को कहा कि उन्होंने प्रक्रिया का इस्तेमाल किया को पत्र लिखकर राहुल गांधी सदस्यता जल्द से जल्द बहाल करने का अनुरोध किया ताकि वह सदन की कार्यवाही में भाग ले सकें। उधर राज्यसभा सदस्य कपिल सिब्बल पहले ही कहा था कि सजा अनुचित है। सिब्बल ने अफसोस जताते हुए कहा कि राजनीतिक एजेंडों के लिए जाता है। आईएनएस नई दिल्ली। लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने शनिवार को कहा कि जिस तेजी से पार्टी के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी को सांसद के रूप में अयोग्य घोषित किया गया, सुप्रीम कोर्ट ने शनिवार से मोदी उपनाम टिप्पणी मानहानि मामले में उनकी दोषसिद्धि पर रोक लगाने के बाद निचले सदन को अब तुरंत इसे बहाल करना चाहिए। चौधरी अदालती ने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला एआईडीएमके से निकाले गए एमपी रविंद्रनाथ के चुनाव को अवैध ठहराने वाले फैसले पर रोक। पीटीआई नई दिल्ली। सुप्रीम कोर्ट ने एआईडीएमके से निकाले गए नेता पी रविंद्रनाथ के तमिलनाडु के थेनी संसदीय क्षेत्र से 2019 के चुनाव को अवैध घोषित करने के मद्रास हाई कोर्ट के आदेश पर रोक लगा दी है। जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस दीपांकर दत्ता की पीठ ने हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ रविंद्रनाथ की अपील को सुनवाई के लिए स्वीकार कर लिया और पी मिलानी को नोटिस जारी किया। मिलानी ने ही थेनी से रविंद्रनाथ के चुनाव को चुनौती देते हुए हाई कोर्ट याचिका दायर की थी कि।